नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज मैं पाँच हज़ार क्वेश्चन जो नई सीरीज करा रहा हूँ उसका उन्नीसवां भाग आप लोगों को करा रहा हूँ। और अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया और आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि नोटिफिकेशन आपको सही समय पर मिलता रहे। और दोस्तों जितनी भी वीडियो हैं उन सब का पीडीएफ के लिए लिंक दिया जाता है नीचे, आप उसे मेरे टेलीग्राम सेक्शन से देख सकते हैं या डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों शुरुआत करते हैं। निम्न में से किसके द्वारा संप्रेषण प्रतिरूप कम्युनिकेशन मॉडल्स प्रदान नहीं किया गया है? तो दोस्तों रंगनाथन के द्वारा नहीं किया गया है। महान दार्शनिक अरस्तु ने तीन सौ ईसा पूर्व में सर्वप्रथम संचार का प्रमाणिक मॉडल प्रस्तुत किया जो आज भी प्रमाणिक है। संचार प्रतिरूप को निम्न में से किस प्रकार प्रस्तुत किया जाता है? तो वक्ता, स्पीकर, स्पीच, श्रोता, ऑडियंस, अवसर, ओकेशन एंड प्रभाव के रूप में व्यक्त किया जाता है। नेक्स्ट है हमारा हेराल्ड लासवेल ने मॉडल, जो एक प्रमुख राजनीतिक वैज्ञानिक थे, उन्होंने 1940 के दशक में संप्रेषण के लिए नए प्रतिरूप रचना एक वक्तव्य के रूप में इस प्रकार किया था। Who says what in which channel to whom with what effect. इसे इस प्रकार समझा जा सकता है कि उन्होंने संचार प्रतिरूप को किस प्रकार प्रस्तुत किया है। उन्होंने कहा है कौन संप्रेषक सेज that क्या कहता है, इन विच चैनल किसके माध्यम से इस्तेमाल करता है, तो हम उसे कहता है विच वाद इफेक्ट और किस प्रभाव से कहता है। तो यह इम्पोर्टेंट है। संचार के गणितीय प्रारूप का प्रतिपादन उन्नीस सौ उनचास में क्लाउड ई सेनर और वारेन वीवर के द्वारा दिया गया था। सेनर और वीवर द्वारा प्रतिपादित संचार के गणितीय प्रारूप में सूचना के छह स्रोत तत्वों, सूचना संप्रेषक, संचार मार्ग, शोर प्रापक और गंतव्य स्थल का उल्लेख किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, संचार के मार्ग में आने वाली बाधाएं कौन सी हैं? तो दोस्तों भाषा, भौतिक बाधा, आर्थिक बाधा, ये सभी संचार के मार्ग में आने वाली बाधाएं हैं। सूचना समाज का सर्वप्रथम प्रयोग साठ के दशक में किस देश में किया गया था? तो यह जापान में किया गया था। इंफॉर्मेशन साइंस शब्द किसके द्वारा प्रकाश में आया है? तो यह उन्नीस सौ उनसठ साठ में इंफॉर्मेशन साइंस शब्द जो है पब्लिश हुआ है या फेमस हुआ है। Where is the wisdom we lost knowledge, यह वक्तव्य किसका है? यह हमारा टी एस इलियट का है। इंफॉर्मेशन लिटरेसी के तत्व कौन कौन से होते हैं दोस्तों? इंफॉर्मेशन लिटरेसी के जो तत्व होते हैं वह होता है आईसीटी टेक्नोलॉजी और इंटरनेट।
फेयर यूज शब्द अधिक प्रासंगिक है या किसके नज़दीक है? तो फेयर यूज हमारा कॉपीराइट से ज़्यादा नज़दीकी शब्द है। कॉपीराइट शब्द अधिक प्रासंगिक या नज़दीक है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट आईपीआर से। बर्न कन्वेंशन निम्नलिखित में से किस पर आयोजित किया गया था? तो यह कॉपीराइट पर, आईपीआर पर। Libraries as gateway to knowledge यह किस रिपोर्ट का हिस्सा है? तो दोस्तों यह national knowledge commission on libraries 2007 का भाग है। द नेशनल नॉलेज कमीशन की स्थापना किस वर्ष की गई थी? जून तेरह दो हज़ार पाँच में की गई थी। The national knowledge commission NKC के चेयरमैन कौन थे? तो सैम पिट्रोडा थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेशनल नॉलेज कमीशन को किस वर्ष विघटित किया गया था? तो ये 2014 में विघटित किया गया है। बौद्धिक संपदा अधिकार से संबंधित कथन से क्या है? ये सही है, ए ऑप्शन भी सही है। बौद्धिक संपदा अधिकार आविष्कर्ता को अपनी बुद्धि से रचित किसी आविष्कारों या रचनाओं पर निश्चित अवधि के लिए कानूनी तौर पर स्वामित्व प्रदान करता है। बी ऑप्शन भी सही है। जब किसी व्यक्ति या संस्था द्वारा मौलिक विचार द्वारा किसी भी कला से संबंधित, साहित्य से संबंधित या तो संगीत से संबंधित या अन्य रचनात्मक कार्य संपन्न किया जाता है तो उसे उसका सृजक मानकर उस पर कानूनी अधिकार प्रदान किया जाता है। ये ऑप्शन भी सही है। बौद्धिक संपदा का अधिकार शब्द और अधिकार के आधुनिक उपयोग का जिक्र सन अठारह सौ तिरासी में पेरिस सम्मेलन में उन्नीस सौ छियासी के बर्न सम्मेलन की उपज मानी जा सकती है। तो दोस्तों उपरोक्त कथन सही है। बौद्धिक संपदा अधिकार पर पेरिस सम्मेलन किस वर्ष आयोजित किया गया था? उन्नीस सौ सॉरी अठारह सौ तिरासी में किया गया था, एटीन एटी थ्री में। बौद्धिक संपदा अधिकार पर बर्न सम्मेलन किस वर्ष आयोजित हुआ था? यह अठारह सौ छियासी में आयोजित हुआ था। बौद्धिक संपदा अधिकार पर बर्न सम्मेलन किस विषय से, हाँ सॉरी, किस विषय पर आयोजित किया गया था? तो ये कॉपीराइट विषय पर हमारा बौद्धिक संपदा अधिकार बर्न सम्मेलन अठारह सौ छियासी में आयोजित किया गया था। बौद्धिक संपदा संगठन V W I P O world intellectual property organisation का हेड ऑफिस कहाँ है? तो दोस्तों इसका हेड ऑफिस या मुख्यालय जेनेवा में स्थित है। विश्व व्यापार संगठन W T O world trade organisation की स्थापना उन्नीस सौ पचानवे में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, निम्नलिखित में से इन सब सूचियों का मिलान करना है। इंडियन कॉपीराइट कब है? उन्नीस सौ सत्तावन है। द पेटेंट एक्ट है उन्नीस सौ निन्यानवे का। Geographical indication of goods act है उन्नीस सौ सत्तर, सॉरी उन्नीस सौ निन्यानवे का है। दोबारा करते हैं दोस्तों इस क्वेश्चन को।
इंडियन कॉपीराइट एक्ट है हमारा उन्नीस सौ सत्तावन, पेटेंट एक्ट है उन्नीस सौ सत्तर और geographical indication of goods act. तो फ्रेंड्स, ये है हमारा उन्नीस सौ निन्यानवे का और द ट्रेड मार्क्स एक्ट हमारा उन्नीस सौ निन्यानवे का है। तो बी ऑप्शन फ्रेंड्स इसका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बौद्धिक संपदा अधिकार के तीन मुख्य प्रकार कौन कौन से थे? कॉपीराइट, पेटेंट और ट्रेडमार्क होते हैं। ऐसा कानून जिसका उद्देश्य पूर्ण अर्थपूर्ण लेखन, चित्र, कलात्मक कृति पर लेखक या रचनाकर्ताओं को उसके द्वारा किए गए रचनात्मक कार्यों पर निश्चित अवधि के लिए कानूनी तौर पर स्वामित्व प्रदान होता है और बिना लेखकों या आविष्कर्ताओं की अनुमति के किसी और की उत्पादित नहीं किया जा सकता है। तो दोस्तों इसको हम कॉपीराइट बोलते हैं। ए ऑप्शन सही है। सरकार या शासन द्वारा किसी वस्तु के अनुसंधानकर्ता आविष्कार के मध्य हुए समझौते का प्रमाण पत्र जिसके द्वारा आविष्कर्ताओं को उसके द्वारा किए गए आविष्कारों कार्यों पर निश्चित अवधि के लिए कानूनी तौर पर स्वामित्व दिया जाता है और बिना अनुसंधानकर्ताओं आविष्कर्ताओं की अनुमति के इसको किसी और द्वारा प्रतिपादित नहीं किया जा सकता है। तो दोस्तों इसका है पेटेंट या एकस्व से संबंध है। प्रत्येक कंपनी जो अपने व्यापारिक कार्यों के लिए इसके प्रतीक के तौर पर उपयोग करती है उसको हम ट्रेडमार्क कहते हैं। विश्व का सबसे पहला कॉपीराइट एक्ट कब और कहाँ बना था? तो यह सत्रह सौ नौ में यूनाइटेड किंगडम की रानी एन ने यूके के नाम से बना था। इंडियन कॉपीराइट एक्ट किस वर्ष पारित किया गया था? तो यह उन्नीस सौ सत्तावन में पारित किया गया था। अंतर्राष्ट्रीय कॉपीराइट संगठन के बारे करार के मुताबिक मूल सर्जक के निधन के पश्चात भी उस सृजन पर कॉपीराइट लागू रहता है सत्तर साल तक। भारतीय कॉपीराइट संगठन के करार के मुताबिक मूल सर्जक के निधन के पश्चात भी उस सर्जक उस सृजन पर कॉपीराइट एक्ट लागू रहता है। दोस्तों यह पचास साल सॉरी साठ साल तक रहता है। भारत में सूचना की स्वतंत्रता विधेयक फ्रीडम ऑफ इंफॉर्मेशन बिल किस वर्ष पारित किया गया था? तो 2000 में 2002 में भारत में freedom of information bill pass हुआ था। भारत में सूचना की स्वतंत्रता विधेयक फ्रीडम ऑफ इंफॉर्मेशन बिल किस वर्ष पारित किया गया था? 12 अक्टूबर 2005 को। सूचना का अधिकार right of information act Bharat के संविधान के किस अनुच्छेद में शामिल किया गया है? अनुच्छेद 19 ए में इसको शामिल किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 संसद में पारित किया। 15 जून 2005 को राष्ट्रपति की अनुमति मिली और अंततः 12 अक्टूबर 2005 को यह कानून देश के किस भाग में लागू किया गया था? यह जम्मू कश्मीर में लागू किया गया था। सूचना का अधिकार अधिनियम जम्मू कश्मीर बिल कब लागू किया गया है? तो 2009 में लागू किया गया है। उत्पत्ति के आधार पर कौन सा क्रम सही है? तो दोस्तों सूचना प्रौद्योगिकी बिल, सूचना की स्वतंत्रता विधेयक और सूचना का अधिकार। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सूचना के संगठित और विश्लेषित स्वरूप को उपयोग को बढ़ावा प्रदान करने के लिए यूनेस्को द्वारा सूचना विश्लेषण और समेकलन विषय पर सन उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में श्रीलंका के कोलंबो में एक विचार गोष्ठी का आयोजन किया गया, जिसमें समेकलन को इस प्रकार परिभाषित किया गया कि व्यक्तिगत अथवा संस्थाओं द्वारा निश्चित उपयोगकर्ताओं या समूह तक सूचना के सूक्ष्म और पुनः संगठित रूप को प्रदान करना ही सूचना विश्लेषण या समेकलन है। लास्ट क्वेश्चन है आज की वीडियो का फ्रेंड्स, इनविजिबल शब्द से क्या तात्पर्य है? इंटरनेट का वह हिस्सा जो सर्च इंजन से छुपा हुआ है उसको हम इनविजिबल वेब कहते हैं। तो दोस्तों ये थे आज के कुछ क्वेश्चन, जल्दी दूसरी वीडियो में मिलेंगे। फ्रेंड्स अगर आपको कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में डिस्कस करें और लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। हाँ फ्रेंड्स, लिंक जैसा कि मैंने बताया, इसका लिंक आप लोगों को मेरे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में दिया गया है। आप मेरे उस लिंक से जा कर के यह डाउनलोड कर सकते हैं।